बदल जाओ वक्त के साथ या फिर वक्त को बदलना सीखो, मजबूरियों को मत कोसो, हर हाल में चलना सीखो। देखिए आज है तेरह जून और आज के वीडियो में कुल दस मोस्ट इंपॉर्टेंट current affairs चर्चा करेंगे, जो कि आपकी सभी आगामी परीक्षाओं के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो शुरू से लास्ट वीडियो बने रहिए और देखिए इस वीडियो को पूरा देखने के बाद आप इसकी PDF फाइल भी डाउनलोड कर सकते हैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और हमारे Teligram Cannel पे, दोनों जगहों पे इस वीडियो के PDF भी मिल जाएगी। और देखिए कल यूपीपीएससी का एग्जाम था तो किसका किसका पेपर था और कैसा गया आपका पेपर कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। तो चलिए आज का current affairs सेशन शुरू करते हैं। देखिए आज का हमारा पहला प्रश्न है कि बाल श्रम के खिलाफ विश्व दिवस यानी कि world day against child labour कब मनाया जाता है? तो देखिए बाल श्रम के खिलाफ जो विश्व दिवस है इसको हम 12 जून को मनाते हैं और 2022 के लिए इसकी थीम है बाल श्रम को समाप्त करने के लिए सार्वभौमिक सामाजिक संरक्षण। दूसरा है कि UNCTAD की विश्व विनिवेश रिपोर्ट में भारत किस स्थान पर है? तो देखिए जो आपका UNCTAD है इसकी विश्व निवेश रिपोर्ट में भारत को सातवें स्थान पर रखा गया है। और देखिए जो नवीनतम विश्व निवेश रिपोर्ट है इसमें बताया गया कि भारत में एफडीआई प्रवाह यानी कि फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट प्रवाह 2021 में घटकर 45 बिलियन डॉलर हो गया, जो कि पिछले वर्ष में जो है चौंसठ बिलियन डॉलर था। और देखिए इस आंकड़े में एक और चीज़ बताइए कि भारत से जो बाहरी एफडीआई है 2021 में ये 43% बढ़कर 15.5 अरब डॉलर हो गया। और इस रिपोर्ट में ये बताया गया है कि संयुक्त राज्य अमेरिका जो है ये दुनिया का सबसे बड़ा एफडीआई प्राप्त करता है और इसने जो है कुल तीन सौ सड़सठ बिलियन डॉलर एफडीआई प्राप्त किया था पिछले सत्र में। और चीन जो है ये एक सौ इक्यासी बिलियन डॉलर के साथ जो है दूसरा और हांगकांग जो है 141 बिलियन डॉलर के साथ जो है तीसरा सबसे बड़ा एफडीआई का प्राप्त करता है दुनिया में। और देखिए एफडीआई के लिए शीर्ष 10 मेजबान अर्थव्यवस्थाओं में केवल भारत ही जो है इसने अपनी एफडीआई प्रवाह में गिरावट देखी है, यानी कि बाकी सब मेंटेन है, केवल भारत जो है इसका एफडीआई प्रवाह जो है कम हुआ है पिछले सत्र में। और, और तीसरा प्रश्न है कि ड्रोन नीति को मंजूरी देने वाला पहला राज्य कौन बना? तो देखिए अभी हाल ही में हिमाचल प्रदेश की सरकार ने ड्रोन नीति को मंजूरी दी है और इस नीति में governance and reforms using drones की नींव पर निर्मित एक समग्र ड्रोन इकोसिस्टम बनाने की परिकल्पना की गई है। और देखिए इस नई ड्रोन नीति के साथ हिमाचल प्रदेश ड्रोन के सार्वजनिक उपयोग को औपचारिक रूप से स्वीकार करने वाला देश का पहला राज्य बन गया है। यानी कि अब क्या होगा, हिमाचल प्रदेश में लोकल काम के लिए जैसे मान लीजिए कुछ सप्लाई करना हमें एक, एक जगह से दूसरी जगह पे, तो उसको ड्रोन में हम लटका कर उसको उसके गंतव्य तक पहुंचा देंगे। तो ड्रोन का उपयोग जो है अब जो है सामान को पहुंचाने में होगा। और इसके अलावा जिस जिस चीज़ में ड्रोन का यूज हो सकता है सब में होगा। तो ये है ड्रोन नीति हिमाचल प्रदेश की और इस नीति को मंजूरी देने वाला ये भारत का पहला राज्य है।
अगला है कि 2022-23 सीजन के लिए धान का मिनिमम सपोर्ट प्राइस उन्नीस सौ चालीस रुपये से बढ़ाकर प्रति क्विंटल कितना कर दिया गया? तो देखिए वर्तमान में जो एमएसपी है ये उन्नीस सौ चालीस रुपये प्रति क्विंटल है, लेकिन अब जो है क्या होगा, दो हज़ार बाईस तेईस का जो वित्तीय वर्ष चल रहा है तो देखिए इसका जो सीज़न जो है इसमें जो धान की बुआई अभी चल रही है, तो ये धान की बुआई जो होगी वर्तमान समय में जून में, पंद्रह जून से धान की बुआई शुरू हो जाती है पूरे भारत में, और ये फसल जो है अक्टूबर नवंबर तक पककर तैयार होती है और कट जाती है खेतों से। तो उस समय जब धान कटेगा तो उसका जो मिनिमम सपोर्ट प्राइस होगा ये दो हज़ार चालीस रुपये प्रति क्विंटल होगा। और इसके अलावा आपको बता दूँ, धान में भी देखिए दो धान होता है, एक मोटा वाला और एक पतला वाला। तो मोटे वाले धान से मोटा चावल और पतले वाले से महीन चावल निकलता है। तो जो ए गुणवत्ता वाले महीन चावल होंगे, महीन धान होगा, ठीक है, उनका समर्थन मूल्य होगा दो हज़ार साठ रुपये प्रति क्विंटल, जो कि पहले उन्नीस सौ साठ रुपये प्रति क्विंटल हुआ करता था, यानी कि बीस रुपये का अंतर है। ए ग्रेड वाले धान दो हज़ार साठ रुपये और जो बी ग्रेड वाले धान होंगे ये, ये जो है आपके दो हज़ार चालीस रुपये प्रति क्विंटल बिकेंगे। और अगला प्रश्न है कि हाल ही में यूरोपीय संसद ने किस वर्ष तक नई पेट्रोल और डीजल कारों की बिक्री पर प्रतिबंध लगाने के लिए मतदान किया? तो देखिए जो नई पेट्रोल और डीजल कारें हैं इस पर प्रतिबंध लगाने की मांग पूरी दुनिया में चल रही है, क्योंकि पॉल्यूशन ग्लोबल वार्मिंग बढ़ता जा रहा है। और अभी हाल ही में 2035 तक जो है जितने भी नए पेट्रोल और डीजल कार हैं इन पर प्रतिबंध लगाने के लिए यूरोपीय संसद में मतदान किया गया। तो टारगेट ईयर क्या है? 2035। यूरोपीय संसद की बात करें तो इसका मुख्यालय है स्ट्रासबर्ग फ्रांस में और इसकी स्थापना 19 मार्च उन्नीस सौ अट्ठावन को हुई थी। छठवां कि हाल ही में किस संगठन ने 6 जून को अपनी 25वीं वर्षगांठ मनाई? तो देखिए जो आपका बिम्स्टेक है यानी कि बे ऑफ बंगाल इनिशिएटिव है, तो इसने जो है अभी हाल ही में 6 जून को अपना पच्चीसवां वर्षगांठ मनाया है। देखिए 6 जून उन्नीस सौ संतानवे को बिम्स्टेक की स्थापना हुई थी और बिम्स्टेक जो है इसका मुख्यालय कहाँ पे है? बांग्लादेश की राजधानी ढाका में। और आपको बता दूं बिम्स्टेक जो है ये दक्षिण एशिया और दक्षिण पूर्व एशियाई देशों का एक अंतर्राष्ट्रीय संगठन है। इसमें बांग्लादेश, भूटान, भारत, म्यांमार और नेपाल, श्रीलंका, थाईलैंड शामिल हैं, ठीक है, यानी ये सारे मेंबर्स हैं बिम्स्टेक के। और सातवां प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ध्यान सुनिएगा। देखिए हाल ही में किस संगठन ने चंडीगढ़ में post graduate institute of medical education and research यानी कि जो शॉर्ट में कह सकते हैं पीजीआई चंडीगढ़ है, तो पीजीआई चंडीगढ़ में स्थित सामुदायिक चिकित्सा विभाग और स्कूल ऑफ पब्लिक हेल्थ के resource centre for tobacco control को क्षेत्रीय निदेशक पुरस्कार विशेष मान्यता पुरस्कार से सम्मानित किया। तो देखिए ये सम्मान अभी हाल ही में विश्व स्वास्थ्य संगठन ने दिया है पीजीआई चंडीगढ़ को।
और अगला है कि हाल ही में संयुक्त राष्ट्र महासचिव एंटोनियो गुटरेस ने अंतर्राष्ट्रीय डिजिटल सहयोग के कार्यक्रमों के समन्वय के लिए किस वरिष्ठ भारतीय राजनयिक को प्रौद्योगिकी पर अपना दूत नियुक्त किया है? तो देखिए एक व्यक्ति हैं अमनदीप सिंह गिल, यहाँ पे फोटो इनकी दिख रही है। अमनदीप सिंह गिल को अभी हाल ही में एंटोनियो गुटरेस जो कि संयुक्त राष्ट्र के महासचिव हैं, इन्होंने अंतर्राष्ट्रीय डिजिटल सहयोग के कार्यक्रमों के समन्वय के लिए जो है अभी हाल ही में प्रौद्योगिकी पर अपना दूत नियुक्त किया। देखिए जो अमनदीप सिंह गिल है, इन्होंने किंग्स कॉलेज लंदन से बहुपक्षीय मंचों में न्यूक्लियर लर्निंग में पीएचडी चंडीगढ़ पीएचडी और चंडीगढ़ में पंजाब विश्वविद्यालय से इलेक्ट्रॉनिक्स और इलेक्ट्रिकल कम्युनिकेशन में जो है बैचलर ऑफ टेक्नोलॉजी यानी कि बीटेक और जिनेवा विश्वविद्यालय से इन्होंने फ्रेंच इतिहास और भाषा में उन्नत डिप्लोमा किया है। यानी कि ये इनके बारे में जो मैंने बताया इसके अनुसार ये काफ़ी पढ़े लिखे व्यक्ति हैं अमनदीप सिंह गिल, इसीलिए इनको जो है संयुक्त राष्ट्र महासचिव एंटोनियो गुटरेस ने अंतर्राष्ट्रीय डिजिटल सहयोग के कार्यक्रमों के समन्वय के लिए जो है आ, क्या किया है, प्रौद्योगिकी पर अपना राजदूत अपॉइंट किया है। और देखिए अगला है कि चौवालीसवें शतरंज ओलंपियाड का आयोजन कहाँ पर किया जाएगा? तो देखिए जो चौवालीसवां शतरंज ओलंपियाड है ये तमिलनाडु में आयोजित किया जाएगा और अभी हाल ही में तमिलनाडु के मुख्यमंत्री एम के स्टालिन ने चौवालीसवें शतरंज ओलंपियाड के लिए लोगो और शुभंकर का अनावरण किया, जो कि अगले महीने की जो आपका तमिलनाडु है वहाँ के मामल्लपुरम में 28 जुलाई से 10 अगस्त के बीच में जो है आयोजित होगा। ये चीज़ मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ, मैंने आपको जनवरी महीने में बताया था, जनवरी 2022 में ही, कि जो आपका चौवालीसवां शतरंज ओलंपियाड है ये तमिलनाडु के मामल्लपुरम में आयोजित होगा 28 जुलाई से 10 अगस्त के बीच में, इसको याद रखिएगा। और देखिए आपको बता दूं जो ये चौवालीसवां शतरंज ओलंपियाड होगा इसमें 180 से अधिक देशों के लगभग 2000 खिलाड़ी जो है ये पार्टिसिपेट करेंगे। अगला प्रश्न है, हाल ही में किसने लोकतंत्र के स्वर और द रिपब्लिकन एथिक्स शीर्षक वाली पुस्तक का विमोचन किया? तो देखिए लोकतंत्र के स्वर और द रिपब्लिकन एथिक्स शीर्षक वाली पुस्तक का विमोचन धर्मेंद्र प्रधान ने किया है, जो कि भारत के केंद्रीय शिक्षा मंत्री हैं। और इन्होंने जो है अनुराग ठाकुर जी के साथ मिलकर ये पुस्तक मतलब इन पुस्तकों का विमोचन किया। देखिए हाल ही में जो केंद्रीय शिक्षा और कौशल विकास और उद्यमिता मंत्री हैं धर्मेंद्र प्रधान, इन्होंने केंद्रीय सूचना और प्रसारण और खेल मंत्री अनुराग ठाकुर के साथ भारत के राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद के चुनिंदा भाषणों के साथ लोकतंत्र के स्वर और द रिपब्लिकन एथिक पुस्तकों का विमोचन किया है। आपको बता दूं जो ये पुस्तकें होती हैं ये रामनाथ कोविंद की अध्यक्षता के चौथे वर्ष की जो है श्रृंखला का चौथा खंड है। मतलब इसमें रामनाथ कोविंद के कार्यकाल के बारे में आपको बताया जाएगा कि इन्होंने क्या-क्या, कैसे कैसे कार्यक्रमों में कहाँ कहाँ पार्टिसिपेट किया, किस किस देश की ये विदेश यात्रा पर गए। तो ये थे आपके आज के सभी महत्वपूर्ण प्रश्न। और अब हम बात करेंगे आज के सभी क्वेश्चन पे। देखिए आज का पहला प्रश्न है कि जानवरों के लिए विकसित पहले भारतीय कोविड नाइन्टीन वैक्सीन का क्या नाम है, बताइए।
और दूसरा कि हाल ही में इक्वाडोर, जापान, माल्टा, मोजाम्बिक और स्विट्जरलैंड को संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के लिए किस कार्यकाल के लिए अस्थायी सदस्य के रूप में चुना गया, बताइए। और तीसरा कि हाल ही में किस राज्य सरकार ने A C B one four four double zero application launch किया है, बताइए। और नेक्स्ट है कि हाल ही में आरबीआई ने किस राज्य में स्थित मुधोल कोऑपरेटिव बैंक बागलकोट को जो है का जो है लाइसेंस रद्द कर दिया, बताइए। और पांचवा कि हाल ही में आईसीआईसीआई बैंक ने खुदरा और ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म पर खरीदारी के लिए अपनी कार्डलेस ईएमआई सुविधा का विस्तार करने के लिए किस digital EMI pay later platform के साथ साझेदारी की है, बताइए। और अब हम बात करेंगे कल के पूछे गए सभी प्रश्नों के सही उत्तरों की। तो का पहला प्रश्न था कि शेख मोहम्मद बिन जायद अल नाहयान किस देश के राष्ट्रपति बने? तो देखिए ये यूनाइटेड अरब अमीरात के राष्ट्रपति बने हैं। और नेक्स्ट था कि संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद में रूस के स्थान पर किसको चुना गया है? तो देखिए रूस के स्थान पर अब चेक रिपब्लिक को चुना गया है संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद में। और नेक्स्ट था कि गगनयान कब लॉन्च होगा? तो देखिए गगनयान को 2023 तक लॉन्च किया जाएगा, यानी कि अगले साल। और देखिए असम में अभी हाल ही में बैखो उत्सव मनाया गया। देखिए बैखो उत्सव क्या है ये मैंने आपको बताया था परसों के वीडियो में, तो परसों का वीडियो देखिए इसको रिवाइज कर डालिएगा। पांचवा है कि हाल था कि हाल ही में किस राज्य की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी को उनकी अथक साहित्यिक खोज के लिए बांग्ला अकादमी पुरस्कार दिया गया? तो देखिए सबको पता है जो पश्चिम बंगाल राज्य है यहाँ की मुख्यमंत्री है ममता बनर्जी, और इनको जो है बांग्ला अकादमी पुरस्कार से हाल ही में सम्मानित किया गया है। तो ये थे सभी महत्वपूर्ण प्रश्न, इसको आप रिवाइज कर सकते हैं पुराने वीडियोस देख के भी और आज का वीडियो फिर से देख के। तो रिवाइज करते रहिए, रिवीजन करने से ही आपको सफलता मिलेगी। जय हिंद।